नमस्कार साथियों, UPSC करंट अफेयर्स प्रोग्राम में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम दीपांश है। आइए जानते हैं इस वक्त की अपडेट। Amazon में नहीं होगी तेल की ड्रिलिंग। साथियों, एक ऐतिहासिक फैसले में equador वासियों ने Amazon जंगलों के एक संरक्षित क्षेत्र में तेल की ड्रिलिंग के खिलाफ मतदान किया है। दुनिया के सबसे अधिक जैव विविधता वाले क्षेत्रों में से एक Yasuni National Park के भीतर स्थित ब्लॉक चवालीस में तेल की खोज के लिए सरकार ने ड्रिलिंग की योजना बनाई थी। पर्यावरणविदों और नागरिकों द्वारा इस योजना का विरोध किए जाने पर सरकार ने नागरिकों से इस पर मतदान करने को कहा था। दोस्तों, इस पर 10 में से 6 equador वासियों ने तेल की ड्रिलिंग के प्रस्ताव को खारिज कर दिया। इस परिणाम को equador के राष्ट्रपति गुइलेर्मो लासो के लिए एक महत्वपूर्ण झटका माना जा रहा है। राष्ट्रपति ने तेल ड्रिलिंग की वकालत करते हुए इसे देश की अर्थव्यवस्था के लिए महत्वपूर्ण बताया था। गौरतलब है कि equador का Yasuni National Park दो अज्ञात जनजातियों टगेरी या तगेरी और टैरोमिनानी का घर है। यह वैश्विक जैव विविधता हॉटस्पॉट के रूप में जाना जाता है। दोस्तों, टगेरी और टैरोमिनानी जनजातियां सदियों से आत्म अलगाव में रहती आ रही हैं। वर्ष उन्नीस सौ नवासी में Yasuni National Park को संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन द्वारा विश्व बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में नामित किया गया था। आपको बता दें कि Yasuni National Park लगभग 9823 स्क्वायर किलोमीटर से अधिक के सतह क्षेत्र में फैला हुआ है। इसमें पक्षियों की 610 प्रजातियां, उभयचरों की एक सौ उनतालीस प्रजातियां और सरीसृपों की 121 प्रजातियां निवास करती हैं। दोस्तों, equador या equador गणराज्य दक्षिण अमेरिका में स्थित एक लोकतांत्रिक गणराज्य है। आपको ज्ञात होना चाहिए कि इसके उत्तर में कोलंबिया, पूर्व और दक्षिण में पेरू और पश्चिम की ओर प्रशांत महासागर स्थित है। यह दक्षिण अमेरिका में उन दो देशों में से है जो ब्राजील के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करते। दूसरा देश चिली है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.